हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Yugals Garden में। उम्मीद है आप स्वस्थ होंगे और हेल्दी होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप थंबनेल देख करके समझ ही गए होंगे कि आज हम लोग बात करेंगे मिर्च के पौधे में। जी हाँ, मिर्च के पौधे में ये जो रोग लगता है, जो कीड़े लगते हैं, जिससे पत्तियाँ सिकुड़ जाती हैं। जैसा कि आप मेरे पौधे पे देख रहे हैं, ये मैंने गार्डन में मैंने दो पौधे मिर्च के लगाए हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इनकी पत्तियाँ जो हैं वो मुड़ रही हैं, सिकुड़ जा रही हैं, ठीक है। इसको हिंदी में मरोड़िया रोग भी कहते हैं, देहाती भाषा में, लोकल लैंग्वेजेस में इसको मरोड़िया रोग कहते हैं, ठीक है। इसके बहुत सारे रोग के नाम हैं, मैं उस, मैं उन डिटेल्स में नहीं जाना चाहूँगा। आज इस वीडियो में मैं आपको इसका एक उपाय बताऊँगा कि इस रोग से अगर आपके पौधे ग्रसित हैं या पीड़ित हैं तो उनको कैसे ठीक किया जाए। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। ये जो चीज़ें हैं, ये जो बीमारी है, ठीक है, वो कई रीजन से होती है, कई कारण से होती है, ठीक है। उसमें जो सबसे मेन कारण ये है, जो मेन रीज़न है वो है वाइट फ्लाई, ठीक है। वाइट फ्लाई क्या करती हैं कि वो उड़ करके आती हैं, आपके पौधे पे चिपकती हैं, फिर उनके पीछे पीछे जो बैक्टीरिया होते हैं, जो वायरस होते हैं, वे भी पौधे तक आते हैं। ये जो रोग है जो मिर्च के पौधे में लगा हुआ है, ये बैक्टीरिया से भी होता है और ये वायरस से भी होता है। तो ईमानदारी से कहा जाए तो ये जब रोग पौधों को लग जाता है, उसके बाद कितना हूँ आप दवा करेंगे इसकी, कोई भी पेस्टिसाइड छिड़केंगे, कुछ भी करेंगे, तो ये फिर कंट्रोल में होने वाला नहीं होता है। हाँ, अगर शुरुआती, शुरुआती पल हो, अगर एक दो पत्ते में हो, तुरंत आपने पहचान लिया तो उस समय ये चीज़ें दूर हो जाएंगी, बीमारी इसकी दूर हो जाएगी। लेकिन अगर रोग ने पकड़ लिया, रोग पकड़ने के बाद फिर उसका एक ही उपाय है, पौधे को आप उखाड़ करके फेंक दीजिए या दूसरा पौधा लगा दीजिए। तो आइए जानते हैं, इसकी एक दवा है जो आपकी स्क्रीन पर दिख रही है, रॉजर, ठीक है। और दूसरी दवा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ओबेरॉन। इन दोनों दवा में से कोई भी दवा आपको मिल जाए तो इस दवा को लेकर के और पर लीटर वन एम एल, ठीक है, वन एम एल पर लीटर, यानी कि एक से दो बूंद एक लीटर मिला करके पानी में अपने पौधे पे इसका छिड़काव कर दीजिए। और मैं आपको एक बात याद दिला दूं, मैं रिक्वेस्ट करता हूं आपसे कि अगर आपके पौधे पे ये रोग ज़्यादा मात्रा में लग चुका है, अधिक मात्रा में डैमेज कर चुका है, तो इस दवा का प्रयोग, प्रयोग आप ना करें, क्योंकि इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इस दवा का प्रयोग आपको तभी करना है जब शुरुआती लक्षण हो, एक से दो पत्ते जब डैमेज हों, उसी समय आप इस दवा का प्रयोग कर देंगे तो बीमारी नाइन्टी परसेंट आपकी कंट्रोल हो जाएगी, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।